Hello everyone, I am Sapna Thakur and welcome back to APC Academy. हम डिस्कस कर रहे हैं CURRENTAFFAIRS और मई मंथ के लिए this is our part third. आप हमारे प्रीवियस पार्ट्स पे चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो के लिए हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, recently who has scored the fastest fifty in IPL. हाल ही में आईपीएल में सबसे तेज अर्धशतक किसने बनाया है? हमारे ऑप्शंस हैं ईशान किशन, ऋतुराज गायकवाड़, यशस्वी जायसवाल या फिर शिवम दुबे। राइट आंसर हो जाएगा यशस्वी जायसवाल। ये राजस्थान रॉयल टीम से बिलोंग करते हैं और इन्होंने रिसेंटली थर्टीन बॉल्स में बनाए हैं फिफ्टी, जो कि आईपीएल के इतिहास में सबसे फास्टेस्ट फिफ्टी है। आईपीएल की full form Indian Premier League. और आईपीएल में दो कैप्स दी जाती हैं, ऑरेंज कैप दी जाती है one who scores the highest runs. IPL के एंड में जो भी व्यक्ति, जो भी क्रिकेटर सबसे ज्यादा रन बनाएगा उसे ऑरेंज कैप मिलती है और पर्पल कैप मिलती है जो भी बॉलर सबसे ज्यादा विकेट्स ले। ये पर्पल कैप वाला क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जैसे ही हमारा आईपीएल का फाइनल है ट्वेंटी एट्थ मई को, उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि who is the orange cap winner, who is the purple cap winner and who is the IPL winner also. Next question पर चलते हैं। Tungnath temple built by Pandavas has been declared a national monument. It is located in which state? पांडवों द्वारा निर्मित तुंगनाथ मंदिर को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया है और हमारा प्रश्न है कि यह किस राज्य में स्थित है। हमारे ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश। राइट आंसर हो जाएगा हमारा उत्तराखंड। उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में ये लोकेटेड है और रुद्रप्रयाग जो है वो इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है किस पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि यहाँ पर अलकनंदा और मंदाकिनी दोनों नदियों का होता है संगम, confluence of Alaknanda and Mandakini river. इसी के अलावा उत्तराखंड से ही हमारी गंगा रिवर शुरू होती है और उससे भी इंपॉर्टेंट हमारा ये क्वेश्चन है कि अलकनंदा और भागीरथी नदी किस स्थान पर मिलती है, वो स्थान है देवप्रयाग। अगर हम यहाँ पर इस तरह से समझें, मान लीजिए कि ये आपकी रिवर है अलकनंदा, ओके, यहाँ से आपकी एक रिवर है जिसका नाम है मंदाकिनी। तो हमने अभी पढ़ा अलकनंदा और मंदाकिनी कहाँ मिल रही है, ये पॉइंट आप क्या मान सकते हैं, दिस इज रुद्रप्रयाग, ओके। एक थर्ड, फिर ये आगे बढ़ गई अलकनंदा, एक थर्ड रिवर अब इधर से आएगी, इस थर्ड रिवर का नाम क्या है, भागीरथी। और अलकनंदा और भागीरथी जिस पॉइंट पर मिल रही हैं वो पॉइंट हो जाएगा देवप्रयाग। और फिर यहां से आगे ये रिवर कहलाती है आपकी गंगा। गंगा हमारी राष्ट्रीय नदी भी है और ये अलकनंदा, मंदाकिनी, भागीरथी सब कहाँ की नदियां हुई, तो ये सब हुई उत्तराखंड की रिवर्स। इसके अलावा शांति निकेतन भी न्यूज में था क्योंकि शांति निकेतन को डाला गया है विश्व धरोहर साइट्स की टेंटेटिव लिस्ट में। This is the Tungnath temple build by Pandavas in Rudraprayag.
Next question is who has been appointed as CBI director? CBI निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? हमारे ऑप्शंस हैं प्रवीण सूद, अशोक गुप्ता, प्रबोध सक्सेना या फिर सुबोध कुमार जायसवाल। राइट आंसर हो जाएगा प्रवीण सूद। प्रवीण सूद जी जो हैं 1986 बैच के आईपीएस ऑफिसर्स हैं। इन्हें दो सालों के लिए नियुक्त किया गया है और इससे पहले वो कर्नाटक के डीजीपी भी रह चुके हैं। इन्होंने किसे रिप्लेस किया? इन्होंने रिप्लेस किया सुबोध कुमार जायसवाल जी को। और सीबीआई की फुल फॉर्म क्या हो गई? Central bureau of investigation. किस लिए बनाया जाता है सीबीआई या किस प्रकार की बॉडी है? It is a body to investigate bribery and government corruption. सरकारी करप्शन पे रोकथाम लगाने के लिए इसे बनाया गया है। कौन बने इसके new director? Mister Praveen Sood. Next question for video is when is International Day of Families celebrated? Days वाले क्वेश्चन पूछते ही पूछते हैं तो it is important for us कि हम उन्हें याद करें। ऑल्दो थोड़े से ट्रिकी और टफ भी रहते हैं क्योंकि इतने डेज होते हैं, बट let us सी। अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया जाता है? हमारे ऑप्शंस हैं eleventh of May, twelfth of May, fourteenth of May या फिर fifteenth of May. Right answer हो जाएगा fifteenth of May, International Day of the Families. इसकी थीम क्या थी इस वर्ष के लिए? Demographic trends and families. Demography किसे कहते हैं? Demography is the study of population. जनसंख्या की अगर हम स्टडी करें that is known as demography. Graphy शब्द ही इस्तेमाल होता है स्टडी के लिए। जैसे जियोग्राफी अगर हम बोलें तो जियोग्राफी में geo is for earth and graphy is for study. और भी कुछ दिन हमारे ऑप्शंस में थे, जैसे इलेवेंथ ऑफ मे को मनाया जाता है national technology day, twelfth of May को international nurses day and national nurses day कब मनाया जाता है? तो सिक्स्थ ऑफ मे को। Next question we have, question number five is Samudra Shakti 23 is a bilateral naval exercise between India and Samudra Shakti 23 Bharat और किसके बीच में एक द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है? हमारे ऑप्शंस है जापान, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया या फिर मलेशिया। राइट आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया। इंडोनेशिया और इंडिया के बीच समुद्र शक्ति 23 जो है नेवल एक्सरसाइज है, फोर्टीन्थ ऑफ मे से शुरू होकर 19 मई तक ये चली और भारत की तरफ से आईएनएस कवरत्ती ने इसमें भाग लिया। आईएनएस की फुल फॉर्म क्या थी? Indian naval ship. Indonesia the answer was, and Indonesia जो है विश्व का सबसे बड़ा आर्कीपिलेगो है। आर्कीपिलेगो क्या होता है? द्वीप समूह। और इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? तो राजधानी हो जाएगी जकार्ता। इस पिक्चर में अगर हम आइलैंड को समझने की कोशिश करें तो आप देखिए, जैसे ये एक भूमि का टुकड़ा है, इसके चारों तरफ क्या है हमारे पास? पानी है। तो ऐसा भूमि का टुकड़ा जिसके चारों तरफ पानी हो उसे बोलते हैं द्वीप। और देखिए अगर बहुत सारे, ये तो बहुत कम है पिक्चर में, बट अगर बहुत सारे द्वीप ऐसे ऐसे एक साथ हैं तो इन्हें क्या बोलेंगे हम? द्वीप समूह। तो इसीलिए विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह है इंडोनेशिया। द्वीपों से क्वेश्चन हम बहुत बार अपनी वीडियोस में डिस्कस भी कर चुके हैं और बहुत बार पेपर में पूछते हैं।
सबसे बड़ा द्वीप अगर आपसे पूछे तो सबसे बड़ा द्वीप है दुनिया का ग्रीनलैंड। और ग्रीनलैंड किसके अधीन है, कौन से देश का इस पे शासन है, तो हमारा आंसर हो जाएगा डेनमार्क। अगर आपसे पूछे प्रायद्वीप, प्रायद्वीप ऐसा भूमि का भाग होता है जिसके तीन तरफ पानी हो। जैसे मान लीजिए दिस इज योर इंडिया, इस तरफ है अरेबियन सी, इस तरफ है बंगाल की खाड़ी और यहाँ पर क्या है हिंद महासागर। तो तीनों तरफ पानी है तो इसे क्या बोलेंगे, प्रायद्वीप। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है, तो हमारा आंसर हो जाएगा अरेबियन प्रायद्वीप। पिछली बार ये दो क्वेश्चन एक साथ TET में पूछे थे कि प्रायद्वीप क्या होता है और विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है। Very very important questions. Next question देखते हैं। After J and K lithium has been found in Degana Nagaur district of which state? J and K के बाद लिथियम किस राज्य के डेगाना नागौर जिले में पाया गया है? हमें इस क्वेश्चन में बताया गया है कि नागौर में हमें लिथियम मिला है और हमसे पूछा है कि नागौर कौन से राज्य में स्थित है। हमारे ऑप्शंस है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका या फिर राजस्थान। राइट आंसर हमारा हो जाएगा राजस्थान। देखिए नागौर बहुत ही इजी क्लू था। नागौर जिन्होंने पॉलिटी थोड़ी सी भी पढ़ी हो हमें पता होना चाहिए नागौर में सबसे पहले पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस शुरू किए गए थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेट, कब शुरू हुए थे? सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1959। और नागौर कहाँ पे लोकेटेड है? तो राजस्थान में लोकेटेड है। पीछे वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि जे एंड के में लिथियम रिजर्व मिले थे, राजस्थान वाले लिथियम रिजर्व उससे भी बड़े बताए जा रहे हैं और ये भारत की 80% तक डिमांड को कवर कर सकते हैं। नागौर और भी न्यूज में था क्योंकि वहां पर नाथूराम मिर्धा जी का स्टैचू बनाया गया है। नाथूराम मिर्धा जो है नागौर से संबंधित थे, एक सांसद थे, एक सोशल रिफॉर्मर थे और उनका जो स्टैचू है उससे अनवील किसने किया है तो हमारे वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ जी ने किया है। Lithium big reserve in Rajasthan. Next question, which of the following has been recognised as world's most punctual airport? निम्नलिखित में से किसे दुनिया का सबसे समयनिष्ठ हवाई अड्डा बताया गया है या फिर उसको मान्यता दी गई है? हमारे ऑप्शंस है Delhi airport, Mumbai airport, Hyderabad airport या फिर बैंगलोर एयरपोर्ट। राइट आंसर हमारा हो जाएगा हैदराबाद एयरपोर्ट। हैदराबाद कहाँ की राजधानी है हमारी? तेलंगाना की राजधानी है। पहले ये आंध्र प्रदेश की राजधानी होती थी, बट आफ्टर पार्टीशन तेलंगाना को आंध्र से अलग कर दिया गया और फिर हैदराबाद को बना दिया गया तेलंगाना की राजधानी। हैदराबाद जो है वो मूसी नदी के किनारे पर स्थित है, ये क्वेश्चन भी पहले पूछा गया है। और तेलंगाना का गठन कब हुआ था? तो सेकेंड ऑफ जून 2014 को हुआ था। तेलंगाना के करंटली सीएम कौन है? के चंद्रशेखर राव। और हैदराबाद को मिला है सबसे पंक्चुअल एयरपोर्ट का title. Question number eight is who has become the chairman of UPSC? UPSC की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? Union public service commission.
यूपीएससी के अध्यक्ष कौन बने हैं? हमारे ऑप्शंस हैं मनोज सोनी, स्मिता नागराज, अशोक सक्सेना या फिर प्रीति सुडान। राइट आंसर हो जाएगा मनोज सोनी। यूपीएससी की full form as I have discussed earlier, Union Public Service Commission. UPSC एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है, संवैधानिक निकाय है और संवैधानिक निकाय क्या होता है? जिनके लिए कोई फिक्स आर्टिकल दिया हो। आर्टिकल 315 से 323 तक डिस्कस करते हैं यूपीएससी को और 308 से लेकर 314 तक डिस्कस करते हैं पब्लिक सर्विस कमीशन को। क्या काम है यूपीएससी का? सभी के सभी ग्रुप ए ऑफिसर्स को रिक्रूट करना, उनके लिए एग्जाम्स कंडक्ट करवाना। जैसे कि इसमें आ जाते हैं आपके आईएएस के एग्जाम होते हैं, लेफ्टिनेंट के एग्जाम होते हैं, लेफ्टिनेंट को हम बोल सकते हैं कि सीडीएस होता है, वो सारे एग्जाम्स। यूपीएससी के हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं? The very famous Dholpur house, New Delhi. जितने भी आईएएस के इंटरव्यूज होते हैं वो कंडक्ट किए जाते हैं ढोलपुर हाउस में। ये है मिस्टर मनोज सोनी और उन्हें शपथ दिला रही हैं मेंबर की सबसे सीनियर मोस्ट सदस्य। Question number nine is which of the planets have highest number of moons? Recent news है, किस ग्रह के चंद्रमाओं की संख्या सबसे अधिक है? हमारे ऑप्शंस है जुपिटर, सैटर्न, मार्स या फिर यूरेनस। राइट आंसर हमारा हो जाएगा सैटर्न। पहले भी सैटर्न के ही थे, फिर रिसेंटली जुपिटर न्यूज में आया था कि उसके हाईएस्ट मून्स थे। अब फिर से सैटर्न के यानी कि शनि ग्रह के 62 न्यू मून्स डिस्कवर किए गए हैं, जिसकी वजह से ये बन गया है दोबारा मून किंग। कितने टोटल मून्स हो गए? 145 टोटल मून्स हैं। इसके मून्स सबसे ज्यादा हैं। अगर आपसे पूछे सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है आकार के अनुसार, तो हमारा आंसर क्या रहेगा? जुपिटर। ये है हमारा जुपिटर। आप थोड़ा आइडिया भी लगा पा रहे हैं, शनि ग्रह ये है और जुपिटर ये है, तो आकार के अनुसार सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा? तो जुपिटर हो जाएगा। और सैटर्न की अगर हम बात करें, शनि वो है दूसरा सबसे बड़ा। बट अगर आपसे पूछे कि चंद्रमा किसके सबसे ज्यादा है, तो शनि के सबसे ज्यादा है। This is our solar system. Solar system में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एस्ट्रॉइड बेल्ट। एस्ट्रॉइड बेल्ट को हिंदी में बोला जाता है क्षुद्र ग्रह। ये क्वेश्चन बहुत बहुत बार आया है कि एस्ट्रॉइड बेल्ट कौन से दो ग्रहों के बीच में है। तो हमें क्या दिखाई दे रहा है? यहाँ पे वी हैव मार्स एंड यहाँ पे वी हैव जुपिटर। तो इसका मतलब है मंगल और बृहस्पति के बीच में लोकेटेड है क्षुद्र ग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Also the last question for this video is who has become the 82nd Grand Master of India? Bharat के 82nd ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? हमारे ऑप्शंस है वुपल्ला प्रणीत, प्रीतु गुप्ता, दीप सेन गुप्ता या फिर तान्या सचदेव। राइट आंसर हो जाएगा तेलंगाना के वुपल्ला प्रणीत।
देखते हैं आपने कितने ध्यान से हमारी वीडियो सुनी। Question for question from today's video, asteroid belt is found between Mars and, हमारा प्रश्न है कि क्षुद्र ग्रह मंगल और किसके बीच पाया जाता है। हमारा ऑप्शन है अर्थ, जुपिटर, सैटर्न या फिर यूरेनस। एक ग्रह हमने आपको बता दिया कि मार्स और किसके बीच। राइट आंसर्स आप हमें कमेंट डाउन करके बताएंगे। And this was all for this video. Thank you so much for watching. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you once again. मिलते हैं बहुत जल्दी दूसरी वीडियो में।